तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल Today blogs के और एक नए वीडियो पे। तो आज हम और एक नया Moto Vlog करने जा रहे हैं भाई। जी हाँ, तो आज हम लोग जा रहे हैं Bhairaghumar करके एक मतलब बहुत ही औसम और ज़बरदस्त जगह है, वाटरफॉल है और गुफा है, बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लोर करने के लिए। तो वीडियो बहुत खास होने वाला है भाई। इस जो है Moto Vlog पे हम आपको बताएंगे कि आप Bhairaghumar तक किस तरह से आप ट्रेवल कर सकते हो, अपने घर से जा सकते हो। तो सारी चीज़ें जो जानकारी है हम इस Moto Vlog के जरिए आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर से दबा दीजिएगा। मैं हूं Tensingh markam, आप देख रहे हैं Today blogs YouTube channel. तो चलिए आज का हमारा जो Moto Vlog है चलिए उसको हम शुरू करते हैं। तो फिलहाल हम लोग थोड़ी देर रुके हैं यहाँ पर, बिरीघाट का एक मतलब भाटी पारा है, ठीक है। तो यहाँ पर रुके हैं। अभी ना क्या है, बिरीघाट से हमारे कुछ सब्सक्राइबर भाई लोग हैं जिनके साथ हमको जाना है आगे। तो चलिए उनका हमारे सब्सक्राइबर भाई लोगों का वेट करते हैं, फिर जो अपना जो सफ़र है उसको हम कंटिन्यू रखेंगे। तो एक कॉम्प्लिकेटेड हो गया भाई, क्या है ये जो ओवर ब्रिज है बनाने है कंप्लीट नहीं हुआ है, और इस वाला जो नदी है नदी को हमको क्रॉस करके आगे जाना है, ठीक है ना। तो ये हम लोग सोच में पड़ गए हैं कि जाएँ तो जाएँ कैसे। अगर यहाँ से अगर बाइक निकालें तो हमारा जो पैंट है वो भीगेगा, क्योंकि जो पानी है बहुत ज़्यादा आ रहा है ना। और यहाँ पे कुछ सर्विस वाले भी हैं जो बाइक उठा के ले जाते हैं, बट 50 रुपीज़ आसपास बता रहे हैं, तो दिक्कत हो रहा है। 6-6 बाइक है अभी हम लोगों के पास। तो हम लोग ना अभी कोशिश करेंगे कि ऐसे ऑन the way घुसाने का, देखते हैं क्या होता है। तो अपने पास 1 2 3 4 और एक गाड़ी निकल गई है, 5 और आएगा एक, 6 गाड़ी है। ओ चल निकाल ले निकाल ले निकाल निकाल। ओ <laughs> तो भाई चलिए नदी हमने क्रॉस कर लिया है। नदी क्रॉस करने के बाद हमें अभी जो है Odisha के बॉर्डर पर पहुंच चुके हैं। ये जो इलाके हैं Odisha के हैं, और Odisha का पहला गांव नदी क्रॉस करने के बाद हमें मिला है कुइली मुड़ा करके। तो चलिए कुइली मुड़ा को पार करेंगे, Chandahandi जाना है। Chandahandi जाने के बाद आगे और सफ़र करना है, Chandahandi घाटी को भी देखना है, एंड उसके बाद हमको जाना है Bhairaghumar. तो काफ़ी बड़ी चुनौती है, रोड आप लोग देख सकते हैं काफ़ी हैरत अंगेज कर देने वाली रोड है, क्योंकि यार बॉर्डर है इसलिए क्या है जो विकास कार्य बहुत धीमे चलता है भाई।
आज से पहले जब मैं इस चैनल को स्टार्ट किया था तो हम लोग सोच रहे थे कि हम अकेले हैं, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, लेकिन आज ना इतने लोग जो हमारे साथ चल रहे हैं, बहुत बहुत ज़्यादा हमें कॉन्फिडेंस लग रहा है कि Today blogs YouTube channel आज इस मुकाम पर अकेला बिल्कुल नहीं है। उसे चाहने वाले और उसके सपोर्ट करने वाले लोग बहुत हैं। भले वो कैमरे पे नहीं आते हैं लेकिन ऑनसीन ही सही, लेकिन हमारे साथ अच्छे आदमी हैं, हमें मतलब सपोर्ट करने वाले हैं। आप सब भाई लोग का प्यार है, बस यही आप सब लोगों का प्यार बना रहे जिससे कि हम आगे और भी अच्छी तरह से अपने इलाकों को एक्सप्लोर कर सकें और देश और दुनिया तक इसकी जो गरिमा है हमारे इस इलाके की, उसको हम पहुंचा सकें। तो चलिए भाई, Bhairaghumar का जो सफ़र है हम लोग अभी निकल रहे हैं, लेकिन इससे बाद एक से बढ़कर एक हमारे पास चुनौतियाँ देखने को मिल रहा है। पहले तो जो तेल नदी का बड़ा सा और जो तेल नदी टूटा हुआ था, बड़ा मुश्किल से उस पर हमने अपनी गाड़ियाँ जो है पार की थी। और अभी ना और एक नया मुसीबत आ गया है क्या कि जो बीच रोड पे आप लोग इधर से देख सकते हैं, वहाँ पर जो है क्रेशर चल रहा है, जिसके चलते अभी हमको वेट करना होगा कि धान का जो मिंजा या कब ख़त्म होगा, उसके बाद ही हम लोग को आगे जाने का रास्ता मिलेगा। वैसे हमारे भाई लोगों से आज मिल लीजिए, नए मेहमान हैं हमारे Today blogs यूट्यूब चैनल पे, और इनके मार्गदर्शन से हम जा रहे हैं Bhairaghumar Chandahandi झरीगांव, ऐसा लोकेशन है। तो मिल लीजिए सबसे बारी बारी से एक बार हाय बोल दो।
हाँ।
और इधर भी हैं बहुत सारे। आज ना कम से कम 6 गाड़ी है और अपन पास 8 से 10 लोग हैं, ऊपर भी होगा, मैंने गिनती नहीं की है।
मजे करेंगे आज, मिल के मजे करेंगे।
तो बिल्कुल, और ना Bhairaghumar में आज तबाही करने का इरादा है हम लोगों का।
आज मजा ही मजे होगा।
वैसे आराम से आराम से आराम से। देखिए वैसे तो आप लोग Chandahandi पहुंचने के लिए जो है उर्माल से भी जा सकते हैं अगर आप लोग Deobhog से आ रहे हैं तो, और बहुत सारे रास्ते हैं Chandahandi जाने के, तो Chandahandi चले जाइएगा। क्या हम लोग अपन दूसरे काम से इधर आए गए थे, और यह अनकाबेड़ा करके गांव का नाम है, आप लोग देख सकते हैं। कैसे मज़ा आ रहा है?
फुल मजा।
बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत मजा आ रहा है। रास्ता कैसे लगा आपको रास्ता यहीं का? बहुत थोड़ा सा प्रॉब्लम हो।
फिलहाल तो अच्छा लग रहा है, बाद में देखेंगे। क्या बोल रहे यार, क्या बोल रहे? रास्ता बहुत गंदा है सर, ये Odisha का रास्ता मजा नहीं आ रहा है।
और एक नया Odisha का गांव आ गए हम लोग, उसके अंदर प्रवेश कर रहे हैं।
तो चलिए भाई आ गए हम लोग मोहरा पे, और रोड काफ़ी ज़बरदस्त है, इसकी तो तारीफ़ बनती है यार। Odisha गवर्नमेंट ने रोड को लेके काफ़ी डेवलपमेंट कर रहे हैं इन दिनों। Odisha के जहाँ भी जाओगे आप लोग ऐसी मस्त वाली रोड देखने को मिलती है। हाँ वो बात अलग है कि किसी किसी मामले में जो रोड है आपको ख़राब हो तो होता ही है। तो अभी हम लोग ना डंडा मुंडा पहुँचने वाले हैं, डंडा मुंडा भी बोलते हैं यार, ठीक है। तो डंडा मुंडा के बाद आगे और रास्ता मिलेगा Bhairaghumar तक जाने के लिए। क्या मुझे तो वापस अपने घर की तरह आने का जैसा लग रहा है, क्योंकि सबसे पहले मैं चला गया था आपका Amlipadar, Amlipadar से फिर सीना आपको सॉरी Chandahandi, Chandahandi से फिर आगे हम लोग डंडा मुंडा। इधर से हम लोग लेफ्ट हैंड साइड चले जाएंगे तो फिर अपना घर ही पहुंच जाएंगे यार। तो ये है डंडा मुंडा का क्रिकेट मैदान, ठीक है, जहाँ पर होता है धमाकेदार क्रिकेट का आयोजन, ठीक है ना। तो इस साल तो कोरोना वायरस है भाई, क्या करें, होगा कि नहीं होगा कोई नहीं जानते। तो यहाँ से हम लोग कुछ नाश्ता पानी लेके जा रहे हैं। ये कौन सा गांव है कोई बताएगा? तो ये वाला रास्ता जाएंगे ना, तो ये वाला तो गांव वाला रास्ता है अंदर। तो यहाँ से कुछ सामान वामान ले रहे हैं अपन, और अभी ना ये वाला रास्ता से निकलेंगे। कुहुड़ी ऐसा कुछ लिखा है उड़िया में, देख सकते हैं उधर। तो ये वाला रास्ता से हमको जाना है Bhairaghumar, जो पहाड़ी ऊपर देख सकते हैं वही वाला पहाड़ी के शायद मुझे ऐसा लगता है वहाँ पे जाएंगे। तो चलिए Bhairaghumar का जो सफ़र है वही अभी हम लोग का अधूरा है, क्योंकि हम एक डोंगरीगुड़ा करके एक गाँव है Odisha का, वहाँ पर रुक गए हैं। और वहाँ पे इसलिए रुके कि कुछ सामान वामान हमको लेना है, और उसके बाद ना हम लोग अभी ब्लॉग कंटिन्यू करेंगे। जो पहाड़ी है उस पहाड़ी के नीचे जाएंगे। तो ये वाला रास्ता है, छोटा सा पतला सा रास्ता है, मतलब डामर है, अच्छा है, ठीक ठाक है। आप आएंगे तो इजीली आ सकते हैं। डंडा मुंडा से डोंगरीगुड़ा, डोंगरीगुड़ा से ना ये कुहड़ी करके एक गाँव पड़ेगा आगे, ठीक है भाई।
तो चलिए भाई, अभी जो हमारा एडवेंचर वाला सफ़र है वो शुरू हो गया है, क्योंकि यहीं से शुरू होता है अपन जंगल, और जंगल के नज़ारे आप लोग देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर है भाई। और अभी हम लोग जा रहे हैं Bhairaghumar जलप्रपात, जो कि ऊंची पहाड़ियों पर स्थित है और काफ़ी आकर्षक प्रकृति का जो है सुंदर हाँ जो रचना है आप लोग को अभी देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो चलिए, यहाँ पे जंगल के अंदर में कुछ छोटे छोटे गांव हैं, पारा है, जो लोग यहाँ पे गुजर बसर करते हैं जंगल के अंदर पे। तो वहीं का कुछ जो सीन है आप लोग देख सकते हैं, कुछ इस तरह से है। तो Bhairaghumar जलप्रपात हम निकले हैं आप लोग को एक्सप्लोर करवाने के लिए, लेकिन जंगल का सीन कुछ ऐसा है कि मैं यहाँ पे गाड़ी रोकने को मजबूर हो गया भाई। यहाँ पे आप लोग सीन देखिए, काफ़ी ज़बरदस्त ऊंची ऊंची पहाड़ी है दोनों साइड है, और यहाँ पे एक सुंदर सा मोड़ है, और ये जो मोड़ है जंगल के अंदर में जाता है। बहुत ही मन को मतलब दिल खुश कर देने वाला है ये जगह है यार सच में। अभी Bhairaghumar पहुँचे नहीं अभी, उससे पहले जो सीन है काफ़ी ज़बरदस्त है। और यहाँ पे ना आपको एक बोरिंग मिल जाएगा, अगर आपको पानी नहीं प्यास व्यास लग गया तो बोरिंग से पानी ले लीजिएगा। अभी हमारे जो साथी हैं वो लोग ले रहे हैं पानी, तो पानी ले लिए हैं अभी हम लोग। और अभी ना हम लोग आज कम से कम 10 या 12 बाइक होगा, तो कम से कम जो लोग हैं हम लोग 20 से ऊपर हो गए हैं अभी। घाटी है घाटी, तो चलिए घाटी अपना शुरू हो गया है भाई, घाटी वाला सफ़र, क्योंकि पहाड़ी के ऊपर हमको अभी चढ़ना है। तो जैसे थिपाखोल में हमें देखने को मिला था वैसे ज़बरदस्त, जितनी तारीफ करें ना दोस्तों उतनी कम है भाई। कोई गांव नहीं, कोई लोग नहीं, बस एक चमचमाती सड़क है और दोनों साइड ऊंची ऊंची पहाड़ियां हैं, और खूबसूरत से नज़ारे के बीच में बाइक चलाने का जो अनुभव है वो काफ़ी रोमांचित कर देने वाला होता है। तो एक गियर में रखना है बाइक, उसके बाद चलते रहना है। वाह क्या ज़बरदस्त, केसकाल का घाटी जैसे लग रहा है भाई। ओ क्या सुंदर नज़ारे, बिल्कुल एडवेंचर, मज़ा आ गया, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त। वाह, अभी ना और ऊपर चढ़ाई चढ़ेंगे, ख़त्म नहीं हुआ है, देख सकते हैं एक के बाद एक मोड़ और एक मोड़ से दूसरे मोड़, क्या खूबसूरत। और ना Today blogs YouTube channel का जो ड्राइवर है ना कुंज बिहारी, काफ़ी एक्सपीरियंस है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। अगर ऐसा सिचुएशन होता है तो खुद ब खुद हैंडल कर लेता है भाई। तो खूबसूरत जो वादी है जंगल का वो ख़त्म नहीं हुआ है, और ना ही अभी हम लोग Bhairaghumar पहुँचे हैं। एक गांव है, फिर से छोटा सा गांव है, काफ़ी ज़बरदस्त, यूनिक और बहुत ही मस्त लग रहा है ऐसे गांव। यहाँ से पूछेंगे क्या कहाँ जाएगा तो
पूछते हैं नहीं, वो तो सामने।
हमें और एक नया खूबसूरत सा गांव मिल गया है भाई, ज़बरदस्त। Odisha का ये गांव है, मंदिर है, मुहाने पे मंदिर, काफ़ी बड़ा गांव है एक्चुअली यार, ज़बरदस्त लग रहा है। जय माता दी।
बहुत सारे अंदर में छोटे छोटे गांव है दोस्तों, जो कि यार आप लोग आओ एक बार, दिल खुश हो जाएगा आपका। इतना अच्छा अच्छा गांव आपने कभी देखा नहीं होगा जंगल के अंदर में, और आज ना हम आप लोग को दिखवा रहे हैं भाई, काफ़ी ज़बरदस्त यार। यहाँ से वाला रास्ता तो पतला रास्ता शुरू हो गया है दोस्तों, उस गांव को हमने छोड़ दी है, ठीक है। उसके बाद जो राइट हैंड साइड का जो छोटा सा पतला वाला रास्ता है, यानी कि जो सीधा जंगल जाएगा, तो जंगल वाला रास्ता से अभी हमको गुजरना है। अकेला आना बिल्कुल ख़तरे को दावत देना है, तो आप मत आना। और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं अभी हम लोग कम से कम 20 लोग हैं और कम से कम 10 से ऊपर बाइक है, ठीक है ना। तो मैं वहीं रुकेंगे एक जगह, तो मैं आपको दिखाऊंगा, तो आप ना अकेला मत आना। तो आज का जो जंगल सफारी है ना यार, मतलब Today blogs के इतिहास में लिखा जाएगा, क्योंकि हम लोग सुबह 9 बजे से निकले हुए हैं घर से और बज गया है 2, और अभी तक हमने Bhairaghumar पहुँचे नहीं है। क्यों? क्योंकि हमने बहुत जगह रुक लिए और बहुत सारे चीज़ें जो बातें और दोस्त लोगों से मुलाकात की है, इस वजह से बहुत लेट हो गया। यहाँ पे ख़तरा रास्ता, मुझे लगता है बाइक यहाँ पर सबको छोड़ना पड़ेगा ऐसा लग रहा है, क्योंकि पता नहीं। चलो तो यहाँ से हमको जाना है पैदल, थोड़ा सा दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा क्योंकि जो रास्ते हैं काफ़ी ख़राब रास्ते हैं और जंगल का सीन है। आप सभी लोग को जानते हैं ना जंगल में किस तरह से सर्वाइव करना पड़ता है। तो सीन कुछ ऐसा है दोस्तों कि अभी ना हम लोग Bhairaghumar के जस्ट सामने है, जो मेरे पीछे जो पहाड़ी दिख रहे हैं उसी पहाड़ी के अंदर में है बाइक हमें, और यहीं पर ही छोड़ना पड़ेगा। इसके आगे जो है बाइक नहीं जाएगी because क्योंकि रास्ता जो है काफ़ी ख़राब है और बाइक ले के भी जाए ना ज़बरदस्ती तो बाइक जो है डैमेज होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। तो यहाँ पर अपना जो बाइक है इसको हम स्टैंड कर देते हैं और पैदल चलते हैं।